Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए आज बनाते हैं सूजी से बनने वाला ये बहुत ही इजी और टेस्टी नाश्ता जिसे अप्पे कहते हैं। अप्पे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे मॉर्निंग ब्रेकफास्ट या इवनिंग स्नैक्स कभी भी खा सकते हैं। ये बहुत ही लाइट होता है और सूजी तो हेल्थ के लिए अच्छी होती ही है, तो ये काफ़ी हेल्दी नाश्ता है जो बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। ये आप देख सकते हैं, इसमें मैंने कुछ वेजीज़ वेजीज़ में मतलब मैंने तो प्याज टमाटर ही डाला है, आप जितनी चाहें उतनी इसमें वेजीज़ डाल सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। तो चलिए देख लेते हैं कि अप्पे हमने कैसे बनाया है। ये मैंने यहाँ पे अप्पे बनाने का सारा सामान रेडी करके रखा हुआ है, ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मैंने लिए हैं एक कटोरी सूजी, मतलब मैं इसी नाप से दो कटोरी सूजी लूँगी, और ये एक कप दही। यहाँ पे कुछ राई, दो हरी मिर्च, करी पत्ता, एक टमाटर और दो बड़ी प्याज इस तरह से कटी हुई, नमक स्वाद के अनुसार, पानी भी हमें जितना लगेगा हम उतना ही यूज़ करेंगे। और ये ईनो फ्रूट साल्ट, इससे ही जो हमारी सूजी है वो फूल जाएगी। अब मैंने एक बाउल में ये दो कटोरी सूजी मैं इसमें डालूँगी। मैंने ये मेज़रमेंट के लिए आपको कटोरी दिखाई है। दो कटोरी सूजी और दही मैंने इसको आपस में बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए इस तरह हिलाते हुए। थोड़ा सा हल्का सा हम पानी डालेंगे। बैटर मिक्स हो गया है। अब मैं वेजीज़ में तड़का लगा लूँगी। इसके लिए मैंने लिया है राई, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, कुछ प्याज जो मैंने आपको पहले ही दिखाया था, और एक कटा हुआ टमाटर। यहाँ पे मैंने हरी मिर्च, कड़ी पत्ता ये सब तेल में डाल दिया। इसे अच्छा सा गर्म हो जाने दीजिए। उसके बाद हम प्याज डालेंगे। प्याज को हमें हल्का सा सौटे करना है, उसे बहुत ब्राउन नहीं करना है। उसके बाद थोड़ा नमक, जिससे प्याज हमारी अच्छे से गल जाए। थोड़ा मिक्स होने के बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर को भी हमें सिर्फ सौटे करना है। ये मिक्स अच्छे से रेडी हो जाएगा। इसे मैंने तेज़ आंच में ही फ्राई कर लिया है तड़के के साथ। अब मैं इस मिक्स को बैटर में डाल दूँगी, इस तरह डाल के, और इसे थोड़ी देर ढक के रख दूँगी, जस्ट थर्टी सेकेंड या वन मिनट, जिससे कि वो जो हमारे तड़के का सौंधापन है वो बैटर में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। अब मैंने ये डाला नमक। बैटर में नमक नहीं डाला था इसलिए इन सबको अच्छे से मिला दीजिए।
अब हम इसमें डालेंगे नींबू। अगर आपकी दही ऑलरेडी बहुत खट्टी है तो आपको नींबू डालने की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पे फ्रेश कर्ड का इस्तेमाल किया था, इसलिए मैंने नींबू डाला है। अब मैंने डाला हल्का सा पानी और अब मैंने ये डाला ईनो फ्रूट साल्ट वन टेबलस्पून। इन सबको मिला दीजिए। ईनो फ्रूट साल्ट हम तभी डालेंगे जब हम एकदम अप्पे बनाने के लिए रेडी हैं। ये मैंने अप्पे पैन रेडी कर लिया। इन सबको हम ऑयल से थोड़ी ग्रीसिंग कर लेंगे इस तरह से, जिससे कि हमारे अप्पे डायरेक्टली इसमें चिपके ना। पैन गरम है। पैन को मैंने पहले तेज़ आंच में गरम किया, पर डालते वक्त मैंने गैस का फ्लेम धीमा कर दिया है। इस तरह से डाल दीजिए। सारे खानों को हम इस तरह स्पून से भर देंगे अच्छी तरह। अब हम इसे लिड लगाकर पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसे पलट कर देखते हैं। ये इस तरह से पक गया है, आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। इस तरह की लाइट ब्राउन कोटिंग हो जाएगी और ये अप्पे फूल के ऊपर भी आ गए हैं, फूले फूले नज़र आ रहे हैं आपको। अगेन हम इसे दूसरी तरफ से भी पकाएंगे। इसके लिए हम सारे अप्पों को इस तरह से पलट लेंगे जिससे वो दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक जाएं। आप स्पून की सहायता से पलट दीजिए।
इनको।
पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैं लिड खोल कर देखूंगी। ये आप देख सकते हैं, ये दूसरी तरफ से भी बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। अप्पे मेरे फूल भी गए हैं, फूल के ऊपर आ गए हैं। ये आपको मैं पलट कर दिखा रही हूँ। दूसरी तरफ से भी इस तरह से ब्राउन कोटिंग हो जाएगी। तो इस तरह से मेरे अप्पे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। मैंने इसे प्लेट में सर्व कर लिया है। चटनी के साथ, किसी साइड डिश के साथ आप जैसे चाहें वैसे सर्व करें। अप्पे बहुत आसानी से बहुत जल्दी बन जाते हैं और ये बहुत हेल्दी भी होते हैं। तो अगेन अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए, जिससे आपको हमारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। तो इसी तरह बने रहिए हमारे चैनल के साथ। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Till then, bye bye.